हेलो फ्रेंड्स, डियर स्टडी में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम आपके लिए लेकर आए हैं जो कि Apprentice का मन में एक सवाल रहता है और जितने भी सारे आईटीआई कैंडिडेट हैं वह भी सवाल करते हैं कि सर Apprentice क्या है, इनके बारे में हमें बताइए। तो चलिए आज का जो टॉपिक होने वाला है वही है। आपका सारा क्वेश्चन इसमें फुल information आप लोग को Full Details के साथ आप लोग को इसमें मिलेगी। पहला क्वेश्चन रहेगा कि Apprentice क्या है, दूसरा Apprentice करने के फ़ायदे क्या क्या हैं, Apprentice हम क्यों करें, Apprentice करने पर कितने पैसे मिलते हैं, ठीक है, Apprentice कहाँ से करना है और Apprentice कितने घंटे की ट्रेनिंग होती है। सातवां क्वेश्चन है कि ट्रेनिंग के समय क्या वर्क दिया जाता है, सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट है, और Apprentice करने के बाद क्या होगा, ठीक है। सारे के मन में ये प्रश्न जरूर रहते हैं कि Apprentice करने के क्या-क्या फ़ायदे हैं, Apprentice क्या है, तो सारे डिटेल्स आपको इस वीडियो में आपको मिलेंगे, ठीक है। तो जो भी कैंडिडेट नए हैं इस चैनल पे जुड़े हैं वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए पहला क्वेश्चन यहाँ पे आता है कि Apprentice क्या है, इसके बारे में आप लोग को फुल information दूंगा। तो चलिए पहला क्वेश्चन Apprentice क्या है, तो इसका डिटेल्स हम आपको बताता हूँ। सबसे पहले Apprentice के बारे में आपको बताऊंगा। तो ये Apprentice एक साल की ट्रेनिंग होती है, ठीक है, एक साल की आपकी ट्रेनिंग होती है और ये जो है आईटीआई के बाद होती है। जो भी कैंडिडेट आईटीआई या फिर डिप्लोमा कर चुके हैं, ठीक है, डिप्लोमा या आईटीआई कंप्लीट कर चुके हैं, वो Apprentice कर सकते हैं। पहला ये क्वेश्चन है। Apprentice क्या है आप लोगों को पता हो गया होगा कि आईटीआई या डिप्लोमा जो भी कैंडिडेट किए हैं, ठीक है, या फिर एनसीवीटी हो या फिर एससीवीटी हो, दोनों कैंडिडेट इसमें अप्लाई कर सकते हैं। Apprentice का फॉर्म फिलअप होता है, ठीक है, एक Railway से भी फॉर्म फिलअप होती है, भेल से भी होता है, सेल से भी होता है। एक Railway जो है वो है गवर्नमेंट सेक्टर और दूसरी है private sector, PVT sector. ज़्यादा विस्तार से आप लोग को इसमें समझाऊंगा Apprentice है क्या, तो ये आपको पहले ही बता दिया हूँ कि आईटीआई के बाद होती है। जो भी कैंडिडेट डिप्लोमा कैंडिडेट है वो डिप्लोमा कैंडिडेट भी Apprentice का फॉर्म आता है और फॉर्म आप फिलअप कर सकते हैं, ठीक है। चलिए दूसरे क्वेश्चन पे आते हैं कि Apprentice करने के हमें फ़ायदे क्या होंगे। तो ये दूसरा सवाल है। तो Apprentice करने के आपको फ़ायदे बहुत सारे आपको मिलेंगे। गवर्नमेंट सेक्टर में भी आप कर सकते हैं तो गवर्नमेंट सेक्टर में भी आपको फ़ायदे मिलेंगे और पीवीटी यानी कि private sector से आप करेंगे तो इसमें भी फ़ायदे मिलेंगे। बस इसमें यह है कि गवर्नमेंट सेक्टर में आपको क्वालिफाई करना पड़ता है वो मेरिट लिस्ट के अनुसार, और private sector से आप लोग को जब क्वालिफाई करेंगे तो इसमें पैसे देने पड़ते हैं, ठीक है। इसमें पैसे कुछ नहीं देने पड़ते हैं। इसमें जो है पीवीटी से चांसेस कम होते हैं और इसमें जो है लड़कों को कम पैसे पे ज़्यादा वर्क दिया जाता है। गवर्नमेंट सेक्टर अच्छी मानी जाती है, ठीक है। तो Apprentice करने के फ़ायदे क्या है, तो आपको जो है एक जो है एक साल का ट्रेनिंग का सर्टिफिकेट मिल जाएगा, ठीक है। आप एक, एक, एक क्या बोलते हैं स्किल इंडिया के तहत, ठीक है, ये Apprentice जो है वो स्किल इंडिया के तहत ये जो है आती है और इसके ज़रिए जो है आप एक साल का ट्रेंड हो जाएंगे। कहीं भी किसी भी कंपनी में किसी भी जगह पे आप लोग को जॉब जो है आसानी से मिल जाएगी। ये है Apprentice करने के फ़ायदे। तीसरा नंबर क्वेश्चन पे आते हैं कि आप Apprentice क्यों करें, ठीक है। Apprentice क्यों करें? यदि आप इच्छुक हैं, ठीक है, आईटीआई कैंडिडेट या फिर डिप्लोमा कैंडिडेट, यदि आप इच्छुक हैं, ठीक है, तो आप Apprentice कर सकते हैं। अगर आपके पास समय है 20 से लेकर के 25 साल के बीच में अगर आपका उम्र है तो आप Apprentice कर लें, ठीक है। अगर इससे ज़्यादा है या फिर इससे कम है तो आप Apprentice ना करें, ठीक है। आपके पास खाली समय है तभी आप Apprentice करें, ठीक है। ये तीसरा क्वेश्चन हो गया। चौथा क्वेश्चन है कि Apprentice हम कहाँ से करें। अगर आप सोच रहे हैं कि Apprentice हम करें तो कहाँ से करें, तो आपको बता दूं कि Apprentice जो है दो सेक्टर में आती है। एक सब एक, एक गवर्नमेंट सेक्टर से आती है और एक आती है पीवीटी से। ये आएगी मारुति सुजुकी, ठीक है। बहुत सारे private sector यानी कि प्राइवेट कंपनियां यहाँ करवाती है Apprentice, और एक आती है गवर्नमेंट सेक्टर जो कि Railway आती है, भेल सेल, ये सब गवर्नमेंट सेक्टर है। और <clears throat> कुछ जो इसका डिपार्टमेंट है वो भेल सेल है। तो ये जो ओरिजिनल जो है गवर्नमेंट सेक्टर वो है Railway, ठीक है। एशिया Railway, ईसीआर Railway, इस तरह से Railway की जोन अलग अलग होती हैं और वो जो है अलग अलग फॉर्म भी आता है इसका, ठीक है। तो अलग अलग फॉर्म आप लोग फिलअप कर सकते हैं। ये फॉर्म कब आता है तो वो भी बता दूं, ये आपका आएगा जनवरी से लेकर के जुलाई के बीच में आता है, ठीक है। मार्च अप्रैल मई के जो बीच में ये आएगा, Apprentice का फॉर्म आता है, या फिर लास्ट महीने में आती है, ठीक है। सितंबर यानी कि नवंबर और सितंबर, ठीक है, नवंबर सितंबर के बीच में आपकी ये फॉर्म आएगी, ठीक है। Apprentice का फॉर्म इसी तरह से निकलता है। और Apprentice कहाँ से करें तो सबसे बेहतर आपका रहेगा गवर्नमेंट सेक्टर से, ठीक है। यहाँ से आपको करने पे बहुत सारे फ़ायदे मिलते हैं, ठीक है। तो ये जो है गवर्नमेंट सेक्टर से आप लोग करेंगे तो आपको अच्छी रहेगी Apprentice, और private sector से आप लोग करते हैं तो उतनी अच्छी नहीं होगी, ठीक है। तो आप लोग को ये भी बता दें कि Apprentice कहाँ से करनी है। अगर आपको गवर्नमेंट सेक्टर मिल रहा है तो आप गवर्नमेंट सेक्टर से Apprentice कर सकते हैं। अगर पीवीटी से मिल रहा है तो ये उतनी अच्छी नहीं मानी जाती है, ठीक है। इससे बेहतर ये होगा गवर्नमेंट सेक्टर, ठीक है। दोनों ही Apprentice होती है, दोनों से आप कर सकते हैं, लेकिन गवर्नमेंट सेक्टर से बेहतर होती है। अब आपको बता दिया हूँ कि Apprentice कहाँ से करनी है। पांचवा क्वेश्चन है, लोगों का सवाल है कि Apprentice कितने साल की ट्रेनिंग होती है। तो ये बता दूं कि Apprentice का जो ट्रेनिंग होता है वो एक साल का होता है, ठीक है। एक साल की ट्रेनिंग होती है। ये जो है Apprentice का जो ट्रेनिंग होता है बस एक ही साल का होता है, और कहीं-कहीं जो है आपको घींच तीर करके जो है दो साल का ट्रेनिंग दिया जाता है। ये दो साल का ट्रेनिंग दिया कहाँ जाता है तो ये दिया जाएगा private sector में, आपसे काम करवाया जाएगा दो साल का। लेकिन जो है ट्रेनिंग असल में जो ट्रेनिंग होती है ये ट्रेनिंग होती है, एक साल की ट्रेनिंग होती है और ये आता है एक्ट 1961 के तहत आपको ये Apprentice आती है। ये स्किल इंडिया के तहत ये जोड़ा गया था, 1961 के धारा के तहत ही ये Apprentice लागू किया गया है। पहले में क्या होती थी, 1961 से स्टार्ट जब किया गया है तो ये 2014 से पहले लोगों को जो है रोज़गार दिया जाता था Apprentice करने से, इसीलिए जो है Apprentice की ये भर्ती निकाली जाती है। सिक्स नंबर क्वेश्चन है कि Apprentice करने पे कितने पैसे मिलते हैं। जी, ये लड़कों का सवाल बहुत रहता है कि सर Apprentice करेंगे तो क्या पैसे भी मिलेंगे? तो जी आपको पैसे भी दिए जाएंगे Apprentice करने के बाद। अब जब गवर्नमेंट सेक्टर से आप करते हैं, एक होता है पीवीटी से, private sector से करते हैं, तो दोनों में अंतर क्या है? गवर्नमेंट सेक्टर अच्छी मानी जाएगी, private sector उतनी अच्छी नहीं मानी जाती है। गवर्नमेंट सेक्टर से आपको स्टाइपेंड मिलता है, इस पैसे को बोला जाता है स्टाइपेंड, ठीक है, स्टाइपेंड मिलती है, ये आपको भत्ता नहीं मिलती। स्टाइपेंड होता है एक छोटी सी रकम मिलती है आपका काम का बदला, ठीक है। गवर्नमेंट सेक्टर से आप जब करेंगे तो आपको मिनिमम जो है आपको सात हज़ार रुपया से ले करके टोटल दस हज़ार रुपया आपको मिलेंगे, इसी के बीच आपको Apprentice में मिलेंगे, ठीक है। सात हज़ार से लेकर दस हज़ार ये मिलता है वहाँ की महंगाई के अनुसार, ठीक है। आप जिस स्टेट में जाएंगे वहाँ की महंगाई जिस तरह से रहेगी उसी के अनुसार आपको जो है रोज़गार यहाँ पे Apprentice का भत्ता मिलता है, स्टाइपेंड मिलती है सात हज़ार से लेकर के दस हज़ार और ज़्यादा से ज़्यादा लेकर मैक्सिमम जो है बारह हज़ार तक आपको स्टाइपेंड मिलते हैं। इसी के बीच मिलते हैं सात हज़ार से बारह हज़ार के बीच में मिलेगी आपको स्टाइपेंड। और private sector की बात कर लो तो स्टाइपेंड इसकी जो है कहीं कहीं जो है बारह हज़ार से लेकर के पंद्रह हज़ार भी देता है, ठीक है। इसी के बीच आप, आपका Apprentice private sector से ज़्यादा पैसे मिलते हैं। तो पैसे के चक्कर में ना रहें, पैसे जो है आपको <clears throat> अच्छी तो मिलती है लेकिन यहाँ पे वर्क भी ज़्यादा दिया जाता है। गवर्नमेंट सेक्टर आपको अच्छी रहेगी क्योंकि वर्क कम रहेंगे, पैसे कम रहेंगे, लेकिन गवर्नमेंट सेक्टर अच्छी रहेगी, आपको जॉब मिलने की आशा ज़्यादा रहेगी, ठीक है। तो Apprentice करने पर पैसे कितने मिलते हैं ये भी क्वेश्चन आपको सॉल्व कर दिया गया। सातवें क्वेश्चन पे आते हैं, तो Apprentice कितने ट्रेनिंग यानी कि कितने घंटे की ट्रेनिंग होती है? तो Apprentice जो है वो आपको आठ घंटे की ट्रेनिंग होती है, ठीक है। एट आवर की आपको ट्रेनिंग दी जाएगी और इसमें जो है आपको वर्क कराया जाएगा, ठीक है। किस किस तरह का वर्क कराया जाएगा आपको ये भी बताता हूँ कि Apprentice का जो ट्रेनिंग है वो छोटे-छोटे नट बोल्ट को खोलने में, कसने में, टाइट करने में, किसी भी कंपोनेंट्स को लगाने में आपको वर्क दिया जाएगा, ठीक है। टेक्निकल का वर्क दिया जाता है। यदि आप फिटर्स हैं तो आपको फिटर का टाइम यानी कि काम दिया जाएगा, वेल्डर्स हैं तो वेल्डर का भी काम दिया जाएगा। ये private sector में ज़्यादातर होती है, लेकिन गवर्नमेंट सेक्टर में ऐसा नहीं होता। गवर्नमेंट सेक्टर में जितने भी ट्रेड हैं, आप फिटर हो, इलेक्ट्रीशियन हो, वेल्डर हो, ठीक है, टर्नर हो, सबका एक ही वर्क दिया जाता है गवर्नमेंट सेक्टर में। तो ये Apprentice करने के कितने घंटे की होती है, तो ये बता दूं कि आठ घंटे की आपको ड्यूटी दी जाएगी, ठीक है। गवर्नमेंट सेक्टर में आपको कम ही ड्यूटी दी जाती है, आठ घंटे का होता है, लेकिन लोग ज़्यादा काम नहीं करते, दो से तीन से चार घंटे ही काम करते हैं और घर अपना रूम चले जाते हैं, ठीक है। private sector में आपसे काम ज़्यादा लिया जाएगा, ठीक है।
तो ये आपका सातवां नंबर क्वेश्चन कंप्लीट हो चुका है। कितने घंटे की होती है? तो आठ घंटे की ट्रेनिंग होती है। आठवां क्वेश्चन आते हैं कि ट्रेनिंग के समय कितने दिनों की छुट्टी मिलती है? जी, ट्रेनिंग के समय आप लोग जब आप ट्रेनिंग एक साल के ट्रेनिंग में आए, ठीक है, एक साल के जब आप ट्रेनिंग कर रहे हैं तो आपको छुट्टी भी मिलेगी। तो छुट्टी कब कब मिलेगी? तो आपको संडे को छुट्टी रहेगी, ठीक है, संडे को छुट्टी रहता है और सैटरडे को कहीं कहीं हाफ बेरा होता है, हाफ हाफ आपका ड्यूटी करना पड़ता है, ठीक है। आठ घंटे का तो चार ही घंटे का बारह बजे तक रहेगा या एक बजे तक रहेगा, ठीक है। ये टाइम टेबल वहाँ का शेड्यूल होता है। तो ये जो ट्रेनिंग का कितने दिनों की छुट्टी मिलती है? हाँ, पर्व त्यौहार फेस्टिवल जितने भी रहेंगे वहाँ आपको छुट्टी दी जाएगी, संडे को छुट्टी रहेगी, ठीक है। इस तरह की आपकी छुट्टी भी मिलेगी। उसके बाद है नौ नंबर क्वेश्चन कि ट्रेनिंग के समय क्या क्या फैसिलिटी दी जाती है। तो डायरेक्ट बता दूँ कि ट्रेनिंग के समय आपको कुछ भी फैसिलिटी नहीं दी जाएगी। गवर्नमेंट सेक्टर से आप करें या फिर private sector से करें, आपको कोई भी फैसिलिटी नहीं दी जाती है। गवर्नमेंट सेक्टर पे आपको सिर्फ पैसे दिए जाते हैं स्टाइपेंड के रूप में, और कोई भी रूम व्यवस्था या फिर खाने पीने का या फिर किसी भी तरह का आपको कोई भी फैसिलिटी नहीं दी जाएगी, ना ही मेडिकल आपको दिया जाएगा, ठीक है, किसी भी चीज़ में नहीं दिया जाएगा। Private sector में कहीं कहीं ऐसा फैसिलिटी थोड़ा बहुत दे देता है, ठीक है, अपनी कंपनी को बरकरार रखने के लिए कुछ न कुछ कैंडिडेट को देता है, ठीक है। Private sector में थोड़े बहुत फैसिलिटी देते हैं, लेकिन गवर्नमेंट सेक्टर में कुछ भी फैसिलिटी आपको नहीं देगी, ठीक है। ये आपको फैसिलिटी की बात कर लें। अब दसवां नंबर है कि ट्रेनिंग के समय क्या क्या वर्क दिए जाते हैं। तो ये क्वेश्चन पहले भी आ चुके हैं कि वर्क क्या क्या देंगे ट्रेनिंग के समय। तो गवर्नमेंट सेक्टर हो या फिर private sector हो, गवर्नमेंट सेक्टर में आप जैसे Railway से आप जुड़े हुए हैं तो Railway का आपको वर्क दिया जाएगा, ठीक है। तो ये जितने भी सारे लोको पायलट हैं, टेक्नीशियन हैं, तो टेक्नीशियन का वर्क आपको साथ साथ हेल्पर के रूप में दिया जाएगा, ठीक है। टेक्नीशियन जो होते हैं उनका आप हेल्पर होंगे, ठीक है। आपका जो पोस्ट होगा वो हेल्पर का पोस्ट होगा। टेक्नीशियन आपको जैसे जैसे आपको बताएंगे वैसे वैसे आपको वर्क दिया जाएगा। पीबीटी में वही होता है, आपके ऊपर टेक्नीशियन रहेंगे, आप हेल्पर के रूप में रहेंगे और उसमें आपको जिस तरह का वर्क बताएगा आपको वही आपको करना पड़ेगा, ठीक है। यही आपका वर्क दिया जाता है। ग्यारह नंबर क्वेश्चन है कि Apprentice करने के बाद क्या होगा। ये Apprentice करने के बाद अब होगा क्या? तो Apprentice आप गवर्नमेंट सेक्टर से करें या फिर private sector से करें, तो दोनों में जो है Apprentice करने के बाद आपका क्या होगा, ठीक है। गवर्नमेंट सेक्टर में आपको अगर आप Railway से आप Apprentice करते हैं तो आपको 20% का कोटा आपको ग्रुप डी में दिया जाएगा। आने वाली वैकेंसी में 20% का कोटा आपको ग्रुप डी में दिया जाएगा, लेकिन private sector में कुछ भी नहीं दिया जाता, ठीक है। Private sector में कुछ भी नहीं होता, आपको जो एक साल की ट्रेनिंग करने के बाद आपको वहाँ से निकाल देगी, ठीक है। गवर्नमेंट सेक्टर में आप ये कुछ लोग लड़के ये भी सोचते हैं कि सर दोनों से अगर Apprentice करें तो यहाँ रखने का भी चांस होता है क्या? नहीं, Apprentice में रखने का चांस बिल्कुल नहीं होता। वन से लेकर के दो परसेंट ही आपका उम्मीद है, ठीक है। रखने का चांस एक से दो परसेंट ही उम्मीद है। बाकी ये एक साल की ट्रेनिंग होती है, ठीक है, एक साल की ट्रेनिंग होती है और इसके बाद आपको वर्क करके यानी कि काम करवा के आपको निकाल दिया जाता है वहाँ से। आपको एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा, ठीक है, एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा। उस सर्टिफिकेट के अनुसार आप किसी भी private sector में या किसी भी गवर्नमेंट सेक्टर में आप जा करके उस डिग्री दी जाएगी, एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा। उस सर्टिफिकेट को दिखा करके आप ये बता सकते हैं कि हम एक साल का ट्रेनिंग किए हैं, ठीक है, पीबीटी से किए हैं या फिर एनसीबीटी या फिर Railway से किए हैं, ठीक है, या फिर गवर्नमेंट सेक्टर से किसी भी गवर्नमेंट सेक्टर से किए हैं, तो आपका एक सर्टिफिकेट का मान्यता दिया जाएगा आ, पूरे इंडिया में, ठीक है। तो ये आपका Apprentice करने के बाद ये इसका फ़ायदा है, ठीक है। तो ये ग्यारह नंबर क्वेश्चन यहाँ पे कंप्लीट हो चुके हैं। यदि आपका इसके बाद भी अगर डाउट है, ये पूरा क्वेश्चन हम आपको पूरा बता चुके हैं। Apprentice क्या है, Apprentice करने के फ़ायदे क्या क्या हैं, Apprentice क्यों करें, फुल information आपको इस वीडियो में दी गई है। Apprentice करने पर कितने पैसे मिलते हैं ये भी बता दिया गया। Apprentice कहाँ से करना है ये भी आपको पूरा क्लियर करा दिए हैं। Apprentice कितने घंटे की ट्रेनिंग होती है ये भी बता दिया गया। ट्रेनिंग के समय क्या क्या वर्क दिए जाते हैं और Apprentice करने के बाद क्या होगा, ठीक है, ये सारे information आपको बता दिए गए हैं क्योंकि यहाँ पे Apprentice का पूरा information दिया गया, ठीक है। तो जो भी कैंडिडेट नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। उम्मीद करता हूँ ये आपको information यूजफुल लगी होगी। तो यहाँ तक वीडियो देखने के लिए thank you and धन्यवाद।